हेलो गाइस तो आज के इस वीडियो में हम लोग यूटूब के नए अपडेट के बारे में जानेंगे अगर आप एक यूटूबर हो या फिर आप यूटूब पे वीडियोस बनाते हो तो आप के लिए ये अपडेट बहुत ज़्यादा इंपोर्टन्ट है दोस्तो तो चलिए हम लोग बात करते हैं यूटूब के नए अपडेट के बारे में लेकिन अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जाकर कर दिजए ताकि इसी तरह की अपडेट आपको इन फ्यूचर मिलती रहे तो चलिए हम लोग जादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते है तो दोस्तो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि यूटूब का नए अपडेट के बारे में तो आपने देखा होगा दोस्तो किसी भी चैनल का जो नेम होता है उसके नीचे आपको यहाँ पर सब्सक्राइबर बेस दिखता है अगर आप एक beginner यूटूबर हो तो आपके लिए इससे ज़्यादा bad news कुछ होई नहीं सकता है तो यह सबसे बड़ी problem beginner यूटूबर के लिए लेकिन जो औरेडी ग्रो कर चुका YouTube है जिसके लाखों में subscriber है तो उसके लिए कोई problem नहीं दोस्तों क्योंकि क्या होता है जैसे जो beginner यूटूबर होते है उनके लिए problem यह होता है जैसे लोग क्या करते है आपका subscriber देखके आपको judge करते तो आपने भी देखा होगा आप भी जब video किसी का open करते हो YouTube पे तो पहले आप उसका subscriber base चेक करते हो कि हमें उसके subscriber base से हमें पता चलते हैं कि वह बंदे के पास कितना knowledge ऐसा कभी नहीं होता है दोस्तों हम किसी को judge नहीं कर सकते हैं लेकिन जादा तर टाइम हम लोग इसी तरह video देखते हैं कि हम लोग subscriber देखकर उनका channel देखते हैं लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए लेकिन अभी क्या होने वाला है जो beginner YouTuber है उनके लिए सबसे वड़ी problem होने वाली कि उनका जो subscriber base है वो फास्ते ग्रो नहीं हो सकता है क्योंकि वो already मतलब जो उनका subscriber है वो आगे वाले इंसान को show करेगा ने तो पहले हम लोग उसको hide कर सकती थे अभी भी आप 29 जुलाई तक उसको hide देख सकते हो लेकि उसके बाद जो YouTube का नया update आया है तो वहाँ पर आप उसको hide नहीं कर पाओगे या फिर hide का option नहीं मिलेगा तो ये problem हम देशे beginner YouTuber के लिए दोस्तों अगर आपको ये वीडियो helpful लगाओ informative लगाओ तो आप इस channel को subscribe और like करना ना बुले ताकि इसी तरह की वीडियो आपको in future मिलती रहे